Good morning everyone. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे geography, जो कि हमने 10th class की geography को हम यहाँ से कवर करना शुरू करेंगे। चैप्टर 1 है ये। चैप्टर 1 क्या है हमारा? Resources and development. यहाँ पर आज की वीडियो में हम resources के बारे में पढ़ेंगे कि resources होते क्या हैं। फिर हम डेवलपमेंट के देखेंगे कि डेवलपमेंट क्या है। पूरा चैप्टर ncert से एकदम प्रॉपर तरीके से मैंने एक प्रेजेंटेशन प्रिपेयर की है, उसको देखते हैं, डिस्कस करते हैं। तो मेरा नाम है प्रशांत नौवार। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं कि हमें क्या नया से सीखने को मिलता है। तो resources क्या है? Resources कोई भी चीज़ जो कि हमारे लिए एनवायरनमेंट में अवेलेबल है। Everything available in our environment which can be used to satisfy our need. देखो, सेटिस्फाई अलग वर्ड टर्म है और उस सेटिस्फेक्शन को बार बार किसी भी तरीके से बढ़ाकर उन resources को फिनिश करना अपनी ग्रीड के लिए, ये दोनों में बहुत डिफरेंस है जो कि ह्यूमन इस समय पे भूल चुका है। तो यहाँ पर एक टर्म जो ये सेटिस्फाई यूज़ हुई है, इसको बहुत ही डीपली समझो। क्या है कि कहना क्या चाहता है कि everything available in our environment, जो भी चीज़ें हमारे एनवायरनमेंट में इस समय है, which can be use to satisfy our need, हमारी नीड्स को सेटिस्फाई करने की बात कर रहे हैं यहाँ पर, जो कि ह्यूमन की जो नीड्स हैं, जो आज की डेट में हम ह्यूमन हैं, हमारी नीड कभी भी सेटिस्फाई नहीं की जा सकती। ठीक है, तो ये जो हमारी जो नीड है ये कभी भी सेटिस्फाई ना की जा सकती थी ना की जा सकती है। तो यहाँ पर टर्म याद रखना कि satisfy our need provided it is technologically accessible, economically feasible, culturally accepted. अब ये क्या कहना चाह रहा है कि सेटिस्फाई तो कर सके हमारी नीड को, बट वो टेक्नोलॉजिकली एक्सेसिबल होना चाहिए। कि जैसे मैं कुछ एग्जांपल्स तुम्हें दे सकता हूँ, जैसे अंटार्कटिका में इतना बड़ा आइस का मतलब हम देखते हैं कि वहाँ पर चारों तरफ बर्फ़ जमी हुई है। ठीक है, रशिया का अगर तुम रशिया का नदर्न साइड देखोगे तो वहाँ पर चारों तरफ बर्फ़ है। तो वहाँ पर रशिया के पास जो resources हैं, जैसे ऑयल के रिज़र्व और जो गैस के रिज़र्व्स हैं, वो उनके पास बहुत अच्छे हैं, बट उनके पास वो टेक्नोलॉजी नहीं है कि वो इन रिजर्व्स को यूज़ कर सके, यूटिलाइज़ कर सके। कि उनके पास टेक्नोलॉजी नहीं है कि वो जो ये कुएँ खोदेंगे, जो मतलब इतना वहाँ पर जो मौसम है, जो वहाँ पर टेम्परेचर एकदम माइनस में ही रहता है, इसको यूटिलाइज़ किस तरीके से करें। तो टेक्नोलॉजिकली एक्सेसिबल होना चाहिए कि हम उसे किसी भी तरीके से एक्सेस कर सकते हैं। इकोनॉमिकल फीजिबल होना चाहिए, ऐसा ना हो कि हम किसी resources को यूटिलाइज़ करने में इतना पैसा खर्च कर दे रहे हैं कि वो हमें रिटर्न नहीं कर पा रहा है इतनी चीज़। जैसे कि सपोज़ करो कोई कोई हमने ऐसी कार बनाई जो किसी ना किसी तरीके से कार्बन न्यूट्रल है, ठीक है। हमने एक ऐसी कार बनाई जो कार्बन न्यूट्रल है, बट इस कार को बनाने में हमने इतना पैसा खर्च कर दिया कि ये फीजेबल ही नहीं है, इकोनॉमिकल फीजेबल नहीं है, कोई इसको अफोर्ड ही नहीं कर पा रहा है। कल्चरली एक्सेप्टेड मतलब कि वहाँ के कल्चर के हिसाब से वो एक्सेप्टेड हो, तो हम उस टर्म को बोलेंगे रिसोर्स। उसे हम क्या बोलेंगे? रिसोर्स। तो क्लासिफिकेशन करिए Resources की on the basis of origin, exhaustibility, ownership and development. तो ओरिजिन के बेसिस पर जब हम Resources को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं तो हम बोलते हैं biotic and abiotic factor. Biotic मतलब लिविंग, एबायोटिक मतलब नॉन लिविंग, ठीक है। तो बायोटिक फैक्टर ओरिजिन के बेसिस पे किया है, बायोटिक एंड एबायोटिक। एग्जॉस्टिबिलिटी के लिए किया है हमने रिन्यूएबल, नॉन रिन्यूएबल, कि मतलब जो Resources को रिन्यू किया जा सकता है, जिनको रिन्यू नहीं किया जा सकता है। फिर ऑनरशिप के बेसिस पे कि ये किसके ऑनरशिप है, जैसे कि किसी पर्टिकुलर इंडिविजुअल के है, किसी कम्युनिटी के है, किसी नेशन के है या इंटरनेशनल है, तो इनको देखते हैं। फिर है डेवलपमेंट, कि वो किस तरीके के डेवलपमेंट के स्टेटस में आते हैं, जैसे पोटेंशियल है, डेवलपमेंट है, रिजर्व्ड है। तो this is the classification of resources. यहाँ मैंने एक चार्ट लगाने की कोशिश करी है Resources के बारे में, तो इसमें है नेचुरल और ह्यूमन Resources. तो नेचुरल Resources में जो आता है वो रिन्यूएबल आता है, नॉन रिन्यूएबल आता है। और इसमें ह्यूमन Resources में जो आता है वो structures and quality and quantity. तो हम पहले देखते हैं basic on the basis of origin. हम ओरिजिन के बेसिस पे जो Resources को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है, बायोटिक फैक्टर और एबायोटिक फैक्टर को, हम इनको डिस्कस करते हैं। तो बायोटिक फैक्टर क्या होते हैं, बायोटिक क्या है? These are obtained from the biosphere. अब ये बायोस्फीयर क्या है, हमने टर्म पढ़ी, एटमॉस्फेयर पढ़ा है, हमने लिथोस्फेयर पढ़ा है, एस्थेनोस्फेयर देखा है, ठीक है, हाइड्रोस्फेयर देखा है। तो ये बायोस्फीयर क्या है? बायोस्फीयर हमारी एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर लाइफ पॉसिबल है, जहाँ पर एटमॉस्फेयर, लिथोस्फेयर, हाइड्रोस्फेयर मिलके लाइफ को पॉसिबल बनाते हैं, हम उसको बोलते हैं biosphere. And have a life such as human being. तो ह्यूमन बीइंग भी एक रिसोर्स है, ये बात याद रखना, ह्यूमन बीइंग भी एक रिसोर्स है। Flora and fauna, fisheries, livestock etcetera. तो बायोटिक Resources में सारे के सारे लिविंग Resources की हम बात करें, जैसे कि फिशरीज हैं, लाइव स्टॉक्स हैं, ह्यूमन बीइंग भी Resources हैं। किसी ना किसी तरीके से कोई रिसोर्स किसी के लिए बनता है तो कोई किसी के लिए रिसोर्स बनता है। एबायोटिक फैक्टर की अगर हम एबायोटिक Resources की अगर हम बात करते हैं, all those thing which are composed of non living thing, मतलब जो नॉन लिविंग थिंग से मिलके बन रही हैं, ठीक है ना, are called abiotic resources. Example है रॉक एंड मेटल्स। रॉक में जैसे सेडिमेंट्री हैं तुम्हारे, सेडिमेंट्री रॉक हो गए तुम्हारे, मेटल्स जैसे कि iron, gold, different different type के।
तो this is biosphere. देखो जहाँ पर हाइड्रोस्फीयर, लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर और इकोस्फीयर मिलते हैं और यहाँ पर लाइफ पॉसिबल बनाते हैं, तो हम उसको बोलते हैं बायोस्फीयर। तो बायोस्फीयर क्या है? Biosphere is a biological component supporting life of the earth which include lithosphere, hydrosphere and atmosphere. मतलब इन तीनों को इंक्लूड करने के बाद जो लाइफ को सपोर्ट करे हम उसको क्या बोलेंगे? बायोस्फीयर बोलेंगे। The biosphere include all living organism on earth. जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं वो सारे के सारे बायोस्फीयर के अंदर आते हैं, together with the dead and the matter produced by them. Dead organic जो होते हैं, मतलब जो डेड हो चुके हैं, तो वो जो ऑर्गेनिक है वो उनके थ्रू जो मैटर प्रोड्यूस हो रहा है वो भी बायोस्फीयर का पार्ट होता है। अब देखो कोई एनिमल की डेथ होती है लिथोस्फीयर पे, तो ऐसा तो नहीं है कि वो बायोस्फीयर का पार्ट नहीं रहेगा, ठीक है। तो what if I told you biosphere is the region surface, atmosphere and hydrosphere, ठीक है ना। क्या है बायोस्फीयर? क्या है? एक रीजन है जो कि सरफेस यानी लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर और हाइड्रोस्फीयर का तीनों से मिलके बना है और वहां पर लाइफ का सपोर्ट होना बहुत ज़रूरी है, सपोर्टिंग लाइफ। अब on the basis of exhaustibility, मतलब एग्जॉस्ट हो सकते हैं, जैसे कि रिन्यूएबल, नॉन रिन्यूएबल। रिन्यूएबल मतलब कि जिनको हम दोबारा से बना सकते हैं, ठीक है ना। जैसे विंड एनर्जी है, विंड का पता है हमें हमेशा फ्लो करती रहती है, तो जहाँ पर विंड एनर्जी को यूटिलाइज किया जा सकता है वहाँ पर हम इस टाइप के विंड मिल्स लगा देते हैं, तो ये रिन्यूएबल एनर्जी है, ठीक है ना। जैसे यहाँ पर एक लगाया हुआ है, the resources which can be renewed और reproduced by physical, chemical और mechanical process are known as renewable resources. हम किसी ना किसी तरीके से इसको रिन्यू कर सकते हैं, जैसे सोलर एनर्जी, ठीक है, विंड एनर्जी हो गई, वाटर फॉरेस्ट हो गई, वाइल्ड लाइफ हो गई, मतलब इनको हम कहीं ना कहीं तरीके से रिन्यू कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये Resources ऐसे हैं जो रिन्यू हो सकते हैं, तो वो रिन्यूएबल Resources में आ गए। अब नॉन रिन्यूएबल Resources क्या हो गए? ऐसे Resources जिनको हम रिड्यूस दोबारा से रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते, जैसे कि the resources once consumed can not be replaced are known as non renewable resources. These resources take million of year in the formation. जैसे कि अब ऑयल है, इसको हाई टेम्परेचर प्रेशर चाहिए कोल और ऑयल को बनाने के लिए। अब इसमें बहुत सालों, हजारों साल लगते हैं, ठीक है ना, मिलियंस ऑफ ईयर लगेंगे इन सब चीज़ों को दोबारा से बनने में। तो ये ऐसे Resources हैं जो कि आसानी से नहीं मिल सकते एक बार ख़त्म हो गए तो, बट ये क्या है, हम इनको दोबारा से बना सकते हैं। <clears throat> देखो जैसे कि ये बता रहा है कि renewable energy is better than non renewable. Reason क्या है? रिन्यूएबल एनर्जी जैसे कि सोलर एनर्जी, आज की डेट में हम देख रहे हैं कि हमारा जो ग्लोबल वार्मिंग है वो बहुत राइज कर रहा है, ठीक है, अर्थ का टेम्परेचर हीट अप होती जा रही है। तो जो गवर्नमेंट है, जिन्होंने जैसे कि इंडियन गवर्नमेंट ने एक इंटरनेशनल सोलर अलायंस बनाया जिसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम में है, ठीक है, हेडक्वार्टर गुरुग्राम में है, इसे इंडिया और फ्रांस ने मिलके बनाया था।
तो इसमें इंडिया जो ये चाह रहे हैं, हम क्या चाहते हैं कि मैक्सिमम जो वर्ल्ड है वो सोलर एनर्जी से कनेक्ट हो। सोलर एनर्जी मतलब हम सोलर पैनल्स लगाएं, उसके थ्रू एनर्जी को बनाया जाए और लोगों तक पहुंचाया जाए। फिर हम वन वर्ल्ड वन ग्रिड की भी बात करते हैं, ठीक है ना, एक वर्ल्ड और उसकी एक ग्रिड। मतलब हम क्या चाहते हैं कि चार पूरा का पूरा वर्ल्ड एक ही ग्रिड से कनेक्ट किया जाए। कि सपोज करो कि इस समय अफ्रीका में लाइट, मतलब जैसे इंडिया में अगर चाहिए, जैसे इंडिया में हम इतनी लाइट रिन्यूएबल Resources के थ्रू, सोलर एनर्जी के थ्रू इतनी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर पा रहे हैं, इतनी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर पा रहे हैं कि हमारे 24 our provide कराने के बावजूद भी हमें बहुत सारी इलेक्ट्रिसिटी हमारे पास एक्स्ट्रा हो जाती है, तो वो हम दूसरी कंट्रीज़ को ट्रांसफ़र कर दें, ठीक है ना। अगर हमारे साथ हमें ये इशू फेस कर रहा है तो दूसरी कंट्रीज़ हमें ट्रांसफ़र करें। तो वन वर्ल्ड वन ग्रिड मतलब एक ही वर्ल्ड को पूरे के पूरे ग्रिड से कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं हम यहाँ पर। तो ये कुछ ऐसे स्टेप्स हैं जो गवर्नमेंट ले रही है। एक तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस जिसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम है और उसको बनाया था फ्रांस और इंडिया ने, और एक वन वर्ल्ड वन ग्रिड का। तो renewable resources is better than non renewable resources. अगर ये बात तुम्हें समझ में आती है तो then you are intelligent one. अगर हम बात करते हैं on the basis of ownership, ठीक है ना, अगर हम ऑनरशिप के बेसिस पे बात करें तो individual resources, the resources owned by private individual, किसी भी कोई प्राइवेट इंडिविजुअल, जैसे कि मेरा कोई अपना कोई प्लॉट है, ठीक है, या मेरा कोई अपना कोई हाउस है, तो वो मेरा इंडिविजुअल रिसोर्स है, ठीक है। कम्युनिटी ओन रिसोर्स क्या होगा? The resource which are accessible to all member of the community. मतलब जो कम्युनिटी है, कोई कम्युनिटी है, जैसे सपोज करो कोई विलेज है, ठीक है ना, विलेज ने क्या करा कि एक लैंड, पीस ऑफ लैंड को यूटिलाइज किया और वहाँ पर एक स्कूल बना दिया या फिर एक कुछ ऐसा सिस्टम बना दिया, स्पोर्ट्स ग्राउंड बना दिया, तो ये पूरी की पूरी विलेज कम्युनिटी इसको यूज़ कर सकती है। तो this is क्या है कि ये एक कम्युनिटी रिसोर्स है, तो इसको कोई भी यूज़ कर सकता है। जैसे कि एग्जांपल यहाँ पर लिए मैंने, पब्लिक पार्क हो गए, पिकनिक स्पॉट्स हो गए, यहाँ पर कोई भी जा सकता है, ऐसा नहीं है कि किसी पर्टिकुलर इंडिविजुअल का यहाँ पर ऑनरशिप है। फिर नेशनल Resources हो गए। नेशनल Resources क्या है? Resources which come under nation known as national resources, मतलब जो किसी पर्टिकुलर कंट्री के अंदर आते हैं वो सारे के सारे नेशनल Resources हैं, ठीक है ना। Technically all resources belong to a nation, जैसे कि हम भी एक पर्टिकुलर नेशन को बिलोंग करते हैं, हम अपने नेशन को बिलोंग करते हैं इंडिया को, तो we are national resources also. या फिर कोई पीस ऑफ लैंड है जहाँ पर ऑयल मिल रहा है तो वो भी एक नेशनल Resources है, कोल फील्ड है हमारे, वो भी नेशनल Resources हैं। तो ज़्यादातर जो अगर हम बात करते हैं तो जितने भी Resources हैं किसी कंट्री के अंदर वो एक नेशनल Resources हैं। बट इंटरनेशनल Resources क्या हुए फिर? इंटरनेशनल Resources मतलब क्या है, क्या होता है कि जैसे कि हमारा ये हमारा इंडिया है, ठीक है ना, ये जैसे हमारा इंडिया है तो यहाँ पर यहाँ से पानी है, ठीक है, इसके चारों तरफ, ठीक है। अब यहाँ से 200 किलोमीटर तक जो एरिया होगा, मतलब जैसे ये इंडिया की लैंड बाउंड्री है, यहाँ से 200 किलोमीटर तक जो एरिया है वो इंडिया के अंडर आता है। इसे हम बोलते हैं एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। देखो इसके अंदर तुम देख सकते हो, ठीक है। इसके आगे जो पानी है, इसके आगे जो पानी है ये इंटरनेशनल वाटर का पार्ट है। This is a part of international water. मतलब जो भी इकोनॉमिक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, मतलब जो भी कंट्री की बाउंड्री है, लैंड बाउंड्री, उससे 200 किलोमीटर तक जब तुम आगे जाओगे तो वो उस कंट्री का पार्ट हो गई, ठीक है। वैसे देखा जाए तो जो हम मानते हैं, जैसे ये हमारी कंट्री है तो यहाँ से 12 नॉटिकल माइल्स तक तो टेरिटोरियल रीजन हमारा होता है, टेरिटोरियल सी। फिर अगले 200 किलोमीटर तक जो हम मानते हैं उसे हम मानते हैं EEZ का पार्ट। Then उससे आगे जो होता है वो हमारा इंटरनेशनल वाटर आ जाता है। तो ये अब यहाँ पर इंटरनेशनल की हम बात करेंगे, the resources lying beyond 200 kilometre of exclusive economic zone in the ocean are called international resources. No one can use these resources without permission of international institution. मतलब ऐसा नहीं है कि जो इंटरनेशनल वाटर है उसको कोई भी किसी भी तरीके से यूटिलाइज कर सकता है। ऐसा ना हो कि मतलब अरेबियन सी का जो जहाँ से जो कि इंटरनेशनल वाटर का पार्ट है उसे सारी कंट्री मिलके यूटिलाइज कर सकती है। ऐसा नहीं कि कोई कंट्री इस पर अपना अधिकार जमाए कि नहीं इसको यूटिलाइज मैं ही करूँगा, या फिर हम यहाँ पर Resources को माइनिंग, डीप सी माइनिंग करने लग जाएं। एक टर्म आजकल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहती है, डीप सी माइनिंग हम करने लग जाएं, तो वो विदाउट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन की परमिशन के बिना पॉसिबल नहीं हो पाएगा। अब हम बात करेंगे Resources की, जो हम कैटेगरी को डिफाइन करेंगे वो करेंगे on the basis of the status of development. तो सबसे पहले हम बात करते हैं पोटेंशियल Resources की। Resources which are found in a region but have not been utilise, मतलब किसी रीजन में वो मिलते तो हैं बट हमको यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हैं, उनमें पोटेंशियल है बट हमको यूटिलाइज नहीं करते हैं। जैसे कि इंडिया में राजस्थान और गुजरात में हम विंड और सोलर एनर्जी को बहुत अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं बट हम अभी तक कर नहीं रहे हैं। जैसे मैंने तुम्हें रशिया के फार रीजन का जो एग्जाम्पल तुम्हें दिया था, जहाँ पर उनके पास ऑयल और गैस के रिजर्व थे बट वो उसको प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हैं, तो वो हो गए पोटेंशियल Resources. अब डेवलप्ड Resources क्या हैं? डेवलप्ड Resources हो गए resources which are surveyed and their quality quantity have been determined for utilization, कि हम देख चुके हैं कि हाँ सर्वे हो चुका है, कितनी क्वालिटी है, क्या क्वांटिटी है, हम उनको डिटरमाइन कर सकते हैं यूटिलाइजेशन के लिए, अपने यूटिलाइज करने के लिए। स्टॉक क्या होता है? The resources that have been surveyed but can not be used due to lack of technology. मतलब हमारे पास Resources हैं, ठीक है, प्रॉपर तरीके से हम उनको यूटिलाइज भी कर सकते हैं बट टेक्नोलॉजी की कमी है। वाटर is a compound, मतलब जैसे वाटर है, कंपाउंड है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को, तो हम इसको चाह के हम वाटर हाइड्रोजन फ्यूल का यूज़ कर सकते हैं, बट हमारे पास ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम उनको सेपरेट करके और प्रॉपर तरीके से इसको यूटिलाइज कर सकें। तो रिजर्व क्या होते हैं फिर, चौथा टर्म है रिजर्व का। The resources that have been surveyed and can be used them with present technology but their use have not been started known as reserve। मतलब हमारे पास टेक्नोलॉजी भी है, हमने सर्वे भी कर लिया है कि हम उनको यूज़ कर सकते हैं, प्रेजेंट टेक्नोलॉजी के साथ हम उनको यूज़ भी कर सकते हैं, पर अभी तक हमने उनको यूटिलाइज करना शुरू नहीं किया है। तो वो हमारे लिए क्या हो गए, वो हमारे लिए रिजर्व हो गए कि हमने वो रिजर्व करके रख रखे हैं कि फ्यूचर में कभी यूज़ करेंगे जब ज़रूरत पड़ेगी। जैसे कि हमारे पास पैसा भी होता है, पैसा है बट हमने वो बैंक में जमा करके रखा है कि फ्यूचर एक्सपेंसेस के हिसाब से, कि मतलब फ्यूचर में तो हमने वो क्या कर रखा है, अपना पैसा रिजर्व करके रखा हुआ है। तो इसी तरीके से Resources को हमने रिजर्व करके रखा हुआ है। तो चार तरीके के पोटेंशियल, वो कि जो resources which are found in a region but have not been utilize, अब तक यूटिलाइज नहीं किया है हमने, डेवलप्ड, फिर स्टॉक एंड then reserve, चार Resources ये हो गए। तो हमने आज पढ़ा, हमने क्या पढ़ा, सबसे पहले हमने पढ़ा कि Resources क्या होते हैं, फिर हमने उनकी क्लासिफिकेशन पढ़ी, चार तरीके की क्लासिफिकेशन पढ़ी, on the basis of origin, on the basis of exhaustibility, ownership, on the basis of status of development. जिसमें ओरिजिन में दो टाइप हैं, बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स। एग्जॉस्टिबिलिटी में दो टाइप हैं, रिन्यूएबल, नॉन रिन्यूएबल। ऑनरशिप में चार टाइप हैं, इंडिविजुअल, कम्युनिटी, नेशनल, इंटरनेशनल। और on the basis of status of development इसमें भी चार टाइप हैं। जो सबसे पहले हमने पोटेंशियल पढ़ा भी, डेवलप्ड पढ़ा, स्टॉक एंड रिजर्व। तो ये हमारे क्वेश्चन थे, सॉरी टॉपिक था जिसको आज हमने डिस्कस किया। जो इसका नेक्स्ट पार्ट आएगा उसमें हम इसको चैप्टर को आगे डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए इसमें कुछ क्वेश्चन मैं तुम्हें प्रोवाइड कराता हूँ कि पहला क्वेश्चन है what is resource. तो यहाँ पर चार ऑप्शन मैंने तुम्हें दिए हुए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है what is a resource, second है where are biotic resources obtained from. अब तुम्हें क्या करना है, इन क्वेश्चन को रीड करो, ठीक है, और इनके क्वेश्चंस के आंसर को कमेंट डाउन करो। अगर तुम्हें ये अभी तक की वीडियो समझ में आई है तो इनके आंसर कमेंट करो, जिसके सारे ऑप्शन सही होंगे मैं उसका कमेंट लाइक करूंगा। तो आप क्वेश्चन देख लो, what are biotic resources obtained from. Next question है what are renewable resources. तो वीडियो को पॉज करना, अटैम्प्ट करना अपना क्वेश्चन और अपना आंसर कमेंट ज़रूर करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is stock and what are potential resources. तो this is the end of the video. अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप न्यू यूज़र हैं, ऑलरेडी सब्सक्राइब हैं तो अपने दोस्तों के साथ में वीडियो को शेयर करें ताकि उन्हें भी ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें सीखने को मिल सकें। तो आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।